व्हाट्सअप गाइस तो कैसे हैं आप लोग? आज मैं लेकर आ चुका हूँ आपके लिए एक अलग टाइप का वीडियो। गेम प्ले वीडियो नहीं, कुछ नहीं। ये वीडियो में मैं मैं आपको बताऊँ कि आप आप अगर किसी के साथ TDM मैच में चैलेंज लगा लेते हो और अगर आपको जीतना ही है वो मैच तो आप कैसे अपना जीत सकते हो? वन वी वन फाइट वो तो अलग हो जाता है कि अपना वन वी वन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए क्या क्या करना चाहिए, वो अलग चीज़ है। लेकिन TDM में अगर आपको जीतना ही है, कुछ भी हो, कुछ भी हो जाए, ऐसे तो फ्रेंडली मैच होता है वो तो जैसे भी जीतना हर एक कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर जैसे समझे कि अगर कोई रैंडम आपका टीम में आ गया और वो पूरा गाली उली देने लगा, चैलेंज करने लगा, तब तो आपको जीतना ही पड़ेगा। तो आपको उस समय आपको कुछ नहीं करना है, आपको उसको चैलेंज देना है। और अगर <laughs> आप मेरा वीडियो देख लेते हो तो आप वो मैच जीत सकते हो, अगर थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे तो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बताऊं कि अभी मैं एक जन मतलब एक मेरे ही सोसाइटी के दोस्त है, मतलब एक भैया है, बड़ा है मुझसे, तो उन वो नया नया थोड़ा PUBG खेलना स्टार्ट किया अभी फ़िलहाल, तो उन्हें मैं सिखा रहा हूँ कि कैसे करना, कैसे खेलना है, मतलब कैसे मूवमेंट क्या देना है, बाकी सब TDM खेल के मैं उनको बताता हूँ। उसके बाद फिर जब मैं TDM हो जाता है तो फिर मैं बताता हूँ कि आपका ये गलती है, आप ये सब सुधार लीजिए। तो इनके साथ तो मैं सिखा रहा हूँ इनको, आपको भी अगर मैं अगर मेरे साथ खेलना है TDM तो अपना आईडी लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, तो मैं खेल लूँगा आपके साथ भी। और आपको भी अगर कुछ पूछना है, मुझे आता तो है नहीं उतना अच्छा, लेकिन अगर थोड़ा भी कुछ पूछना होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे पहला चीज़ ये है कि आपको रखना है SMG, ग्रोजा नहीं रखना है। ग्रोजा मैं नहीं बोलूँगा क्योंकि ग्रोजा से अगर जिसे भी अगर हरा हरा भी दो तो, तो सामने वाला बोलेगा कि ग्रोजा से हरा है, से कोई मान मतलब कोई मतलब नहीं बनता है और आपका प्रैक्टिस भी नहीं होगा, कुछ फालतू मतलब ग्रोजा तो हर समय नहीं ना मिलता है एंगल में, इसीलिए तो आप ग्रोजा मत चलाइए। मैं आपको बोलूँ अगर वन वी वन फाइट मतलब इसमें हो रहा है TDM में, अगर वन वी वन हो रहा है तो आप चलाइए यूजी या वेक्टर, यूजी या वेक्टर, क्योंकि यूजी या वेक्टर देखिए आपके सामने एक जन एक बंदा को तो आप आराम से मार सकते हो यूजी या वेक्टर से। एम फोर ये सबसे थोड़ा दिक्कत हो भी जाता है, लेकिन यूजी या वेक्टर से आराम से मार सकते हो। हाँ अगर दो जन या तीन जन तब दिक्कत है, लेकिन अगर एक जन है तो आराम से मार सकते हो यूसी। इसीलिए मैं आपको बता दूँ कि आप यूजी और वेक्टर चलाइए सबसे पहला। तो आप उसके बाद सेकेंड मैं बता दूँ, थोड़ा सा मतलब रुक रुक के बोल रहा हूँ, थोड़ा सा हो रहा है मतलब कुछ प्रॉब्लम है, मैं थोड़ा गला गला मतलब होता है ना, कुछ होता है खांसी होता है ना, उसे है, मैं थोड़ा तो बोलने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, तो और कुछ नहीं। तो चलिए दूसरा पॉइंट है ये है कि आपको अपना गन में आप जो भी चलाओ यूजी या वेक्टर के अलावा अगर एम फोर ओनली करोगे तो आप अब अगर चलाओगे कि गन में आपको जो जो सब गन में आपका ग्रिप लगता है, ये नहीं कि ए के एम में तो नहीं लगा पाऊँगे तो कोई दिक्कत है, लेकिन ऐसा नहीं, अगर जो गन में आपका ग्रिप लगता है उस गन गन में आप अपना लेज़र लगा लीजिए, लेज़र साइड लगा लीजिए और रेड डॉट या फिर एम फोर के साथ सिक्स एक्स लगा लीजिए, सिक्स एक्स और साथ में एक पिस्टल रखिए, उसमें रेड डॉट रखिए, तो आपका दोनों हो जाएगा, सिक्स एक्स और रेड डॉट दोनों दोनों हो जाएगा, कोई कोई स्कोप से आप चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप पहले मतलब पहला पॉइंट ये बताया कि यूजी है वेक्टर, सेकंड पॉइंट ये है कि आप लेज़र लगाइए और सिक्स एक्स लगाइए अपना गन में। और थर्ड पॉइंट मैं बताता हूँ, थर्ड पॉइंट भी इजी है। थर्ड पॉइंट में आपको क्या करना है, सिर्फ आपको अपना क्रॉसहेयर से मारना है, अपना स्कोप नहीं खोलना है, बिना स्कोप खोले आपको क्रॉसहेयर से मारना है। और बिना स्कोप खोले क्रॉसहेयर से मारने से ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि बिना स्कोप खोले मारोगे और स्कोप खोलने में, स्कोप खोल के अगर मारोगे तो आपका मूवमेंट थोड़ा धीरे हो जाएगा, और स्कोप नहीं खोले क्रॉसहेयर से मारोगे तो आपका मूवमेंट फास्ट है। समझो सामने वाला आपका ऊपर एडीएस लिया और आप क्रॉसहेयर से ही जिगल दे के मार दिए, तो उससे भी एडीएस को मतलब होता है लेफ्ट राइट करने में थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसलिए आप क्रॉसहेयर से मारिए। तो आप क्रॉसहेयर से प्रैक्टिस कीजिए मारने का, अच्छा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे भी यूजी या वेक्टर इसमें मतलब बुलेट ज़्यादा स्प्रेड नहीं करता है एम फोर में भी, तो इसलिए आप रेड डॉट लगा, मतलब ये क्या बोलते हैं, हाँ लेजर साइड लगा लें ऐसे और अच्छा हो जाएगा। तो आप ये सब कीजिए। और फोर्थ पॉइंट में बता रहा हूँ कि आपको अपना मूवमेंट थोड़ा सा फास्ट देना है, आपको अपना रिफ्लेक्शन थोड़ा फास्ट करना पड़ेगा, नहीं तो अगर जहाँ तहाँ से बंद मतलब मार देता है तो वो दिक्कत हो जाता है। तो इसलिए आपको अपना रिफ्लेक्शन थोड़ा फास्ट रखना पड़ेगा। और ऐसा नहीं कि सब जगह आप अपना प्रोन एंड सूट ही दो तो उससे दिक्कत हो जाता है, प्रोन एंड सूट हर जगह काम नहीं करता है। तो और क्राउच एंड सूट भी हर जगह काम नहीं करता है, क्योंकि क्राउच एंड सूट समझो आप, सो आप सोचो कि सामने वाले क्राउच एंड सूट से मारोगे तो आप क्राउच करके ही बैठे हुए और उसके सामने चल गए, तो आपका तो उसका मतलब उसका तो एम आपका हेड में जाएगा ना, इसीलिए आपको क्राउच एंड सूट भी टाइम पे देना है और अपना प्रोन एंड सूट भी टाइम पे देना है। ज़्यादातर लीजिए आप अगर टीपीपी खेल रहे हो तो आप ज़्यादातर टीपीपी लीजिए, मैं तो ये बोलूँगा। आप अगर टीपीपी ले खेलने के बाद टीपीपी नहीं लिए तब तो क्या फ़ायदा हो गया। हाँ ऐसा नहीं कि टीपीपी लेने बोल रहा हूँ तो एकदम कैंप करके बैठ जाओ, उससे भी जा मतलब उससे भी जान मतलब पता लगना चाहिए कि आप यहाँ पे खड़े हो, तो वो भी टीपीपी तोड़ने का तो कुछ होगा ना उसके पास भी। तो आप ऐसा कीजिए कि टीपीपी भी लीजिए, लेकिन उसे फायर कर करके बता दीजिए कि यहाँ पे है, तो इसलिए उस आप वो भी सोचेगा अगर आप हरा दोगे कि हाँ ये अच्छा प्लेयर है, इसीलिए मतलब चीटिंग नहीं किया, तो इसीलिए हाँ ये अगर अपने दोस्त लोगों के साथ खेल रहे हो तब ज़्यादा टीपी भी मत लो, इधर से उधर कूदते रहो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो अब अब मैं बताता हूँ आपको कि आपको क्या करना पड़ेगा जिससे कि आपका जो एनिमी है मतलब बंदा है सामने वाला, वो कंफ्यूज हो जाए कि आप कहाँ पे हो। आपको क्या करना है, एक जगह मारना है, दूसरा जगह चल जाना है, एक जगह मारना है, फिर दूसरा जगह चल जाना है। मतलब ऐसे अपना रोटेशन मारते रहना है। टीपीपी लो, लेकिन वो समझो अगर नेट फेंक दिया तो आप गए, आप तो वहीं पे मर जाओ। समझो कि आप तीन बार उसको मार दिए एक ही जगह खड़ा होके, और उसके बाद फिर उसने नेट फेंका और आप मर गए, तो इससे दिक्कत हो जाता है। तो आपको जितना मतलब करना है कि अब उसको जितना कम पॉइंट में हराना है, तो जितना कम पॉइंट में अगर आप हराओगे तो आपके लिए अच्छा है। <laughs> उसे मतलब वो भी सोचे कि हाँ अच्छा प्लेयर है, और आप भी थोड़ा सा मतलब उसमें आ जाओ भाव में कि हाँ मारे। तो इसीलिए आपको क्या करना है कि इधर से उधर दौड़ते रहना है। इधर से उधर दौड़ने पे क्या होगा, वो समझो आगे से ज़्यादा आप उसे मार सकते हो, पीछे से मार सकते हो, जहाँ से भी मार सकते हो। तो उसके बाद फिर आप अब ज़्यादा आपका मरने का चांस नहीं रहेगा। और अगर आपको वो डैमेज दिया तो आप पीछे चल जाइए, आपका हेल्थ बढ़ेगा, फिर आप मारिए उसको, तो ऐसे करके मार सकते हो। और एक चीज़ है कि वो अगर आपको प्री फायर मार रहा है, मतलब वो अगर फ्री फायर दे रहा है तो आपको उसका प्री फायर के अंदर नहीं आना। अगर उसका प्री फायर के अंदर आ गए तो आप मर ही जाओगे हमेशा। तो इसीलिए आपको ये ध्यान रखना है कि उसका फ्री फायर के अंदर आपको नहीं आना है। और आपको क्या करना है कि दो गन कम से कम रखना ही है आपको। समझो कि आप सामने लोग मारे तो उसका गन उठा लो, या फिर बीच में जो रहता है एम टू फोर नाइन वो रखो। <laughs> भले अगर एम फोर ओनली का रहेगा तो हो जाएगा, लेकिन वो रखो। वो रखने से क्या होगा कि आपका एक समझो गोली का मतलब एक गन का एमओ ख़त्म हो गया तो आप दूसरा गन निकाल के फट से मार सकते हो। तो यही कुछ टिप्स थे जो जिससे आप कोई भी बंदा को हरा सकते हो, ऐसे मतलब TDM मैच में वन we one में। तो ये टिप्स आप फॉलो करो, अगर नहीं हरा पाते हो तो फिर आप मेरे चैनल में आके मेरा कमेंट में जो तो लिख दीजिए, मैं मुझे कोई गलती नहीं है। हाँ अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मेरा कोई गलती नहीं है, अगर आप हार गए तो, या फिर सामने वाला बहुत ही ज़्यादा प्रो हुआ तब तो अलग बात है, <laughs> वो नहीं पता मुझे। तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो ज़्यादातर को तो आप हरा ही दोगे, इतना तो मुझे पता है। आप प्रैक्टिस करो, आप प्रैक्टिस अच्छा से करने से ही आपका अच्छा होगा और कुछ नहीं है। और मैं हंड्रेड सब्सक्राइबर आप पूरा नहीं करवा रहे हो, पूरा करवा दीजिए, मेरे हंड्रेड सब्सक्राइबर हो जाएगा। हंड्रेड हंड्रेड सब्सक्राइबर पे एक स्पेशल वीडियो आएगा, तो इसके लिए भी आप रेडी रहिए। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और कमेंट कीजिए अच्छा सा, और साथ में वीडियो को शेयर कीजिए। शेयर करने से बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको भी, हमें भी। तो इसीलिए मेरा चैनल देखते रहिए वीडियो, ठीक है। मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye.